Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदुस्तान उर्वरक एंड रसायन लिमिटेड HURL की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये आपके ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी और आपके डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनी के लिए आपकी जारी की गई है, जिसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर करना है। वैकेंसी पोजीशन आपको दी गई है, जैसे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी है, इसके लिए full time regular engineering degree आपके पास होनी चाहिए रिलेवेंट डिसिप्लिन के ट्रेड में। इसके बाद फ्रेंड्स, जो आपका डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग है, इसमें आपके पास तीन साल का फुल टाइम डिप्लोमा होना ज़रूरी है अप्लाई करने के लिए। सिक्सटी परसेंट मार्क्स अगर आपके यहाँ पर कम है डिग्री में तो आप इसमें आवेदन नहीं कर सकते, और फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर आपके यहाँ पर से कम है, आप डिप्लोमा अगर आपके पास है तो आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर डिग्री और डिप्लोमा के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सैलरी दी गई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, ट्रेनिंग के दौरान जो आपको सैलरी मिलेगी और ट्रेनिंग के बाद जो आपका सीटीसी रहेगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए जो आपका फ्रेंड्स जो पोस्टिंग होगी और इसके अलावा जो कट ऑफ डेट है, यहाँ पर जो एज लिमिट आपको दी गई है, साथ में जो सिलेक्शन प्रोसेस है, ये सब जानकारी आपको अप्लाई करने से पहले आप इसकी नोटिफिकेशन में चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स, वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको जॉब रास्ता डॉट कॉम पर मैंने पहले ही अवेलेबल की हुई है, आप वहाँ पर जाकर जानकारी को चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले इस पोर्टल पर आपको आना होगा जहाँ से आप इसमें आवेदन करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, आपको क्लिक टू अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर ओपन होगा, जहां से फ्रेंड्स आपको सबसे पहले क्लिक टू रजिस्टर पर क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए। तो आप इस ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है फॉर्म ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर देना है कैंडिडेट का नाम, तो पूरा नाम कैंडिडेट का आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपके फादर नेम का, तो आपको यहाँ पर फादर नेम देना है, आपका मदर नेम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। इसके बाद आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आप देंगे। इसके बाद है एड्रेस सेक्शन, तो पूरा एड्रेस जो भी आप यहाँ लिखते हैं वो आपको देना होगा। इसके बाद आपकी सिटी कौन सी है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपका स्टेट क्या है, पिन कोड क्या है, ये जानकारी आपको यहाँ पर एंटर करनी है। ये फ्रेंड्स एंटर करने के बाद अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक करें, अगर ये अलग-अलग है तो आप अलग-अलग एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट का, तो सिर्फ यहाँ पर आधार कार्ड का ऑप्शन है, तो आधार कार्ड ही उसका नंबर आपको देना होगा। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करें और आपका फ्रेंड्स जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट मंथ एंड ईयर, वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको डेट मंथ एंड ईयर यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे, आपको डीओबी सर्टिफिकेट जिसमें आपको मार्कशीट अपलोड करनी है टेंथ की, क्योंकि उस पर आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा होता है, वो आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर जेंडर देना है, मैरिटल स्टेटस आपको देना है।
और इसके बाद फ्रेंड्स नेशनलिटी, आपका डोमिसाइल स्टेट कौन सा है, यूटी कौन सा है, वो आपको देना है और अपनी मेल आईडी आपको देनी होगी। यहाँ पर देखिए डीओबी सर्टिफिकेट में मैंने पीडीएफ फॉर्मेट में ये अपलोड किया है। यो जो फ्रेंड्स साइज़ मैंने अपलोड किया है ये 125 केबी का है, तो 100 केबी से ऊपर का साइज़ मैंने रखा है। इसके बाद आप इसे सेव एंड नेक्स्ट यहाँ पर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद अब आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का साइज आपको दिया गया है, फोटोग्राफ 50 केबी से कम, सिग्नेचर 50 केबी से कम, जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना होगा। तो ब्राउज पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट कीजिए और अपने फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपकी जो फोटो है वो फ्रेंड्स पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपकी होनी चाहिए और ये फ्रेंड्स बिल्कुल क्लियर फोटो आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है अब आपके क्वालिफिकेशंस का और पोस्ट सिलेक्शन का। सबसे पहले है name of the post applied for. आप फ्रेंड्स जीईटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं या डीईटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आप इसमें से जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं आप उसे सेलेक्ट करेंगे। रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन जैसे डिग्री है तो आपको डिग्री यहाँ पर सेलेक्ट करनी है और डिग्री की क्वालिफिकेशन देनी है। अगर आप यहाँ पर डीईटी सेलेक्ट करते हैं तो डीईटी के लिए फ्रेंड्स डिप्लोमा रिक्वायर्ड है तो आपको डिप्लोमा सेलेक्ट करना होगा, या बीएससी आपके पास है फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स में तो आप वो सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको डिप्लोमा की जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं और उस पोस्ट की जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग जानकारी आपको देनी है। सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पर अपने कॉलेज या इंस्टीट्यूट का नाम देंगे, आपके बोर्ड का या यूनिवर्सिटी का पूरा नाम आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद month and year of passing, आपने इसको कब पास किया है आपको यहाँ पर पूरी जानकारी उसकी प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पर डेट, मंथ एंड ईयर जो भी आपकी मार्कशीट पर है वो आप देंगे। डिवीजन कौन सा है वो आपको जानकारी देनी है। परसेंटेज ऑफ मार्क्स कितना है वो आपको देना होगा। सब्जेक्ट आपकी कौन कौन सी है या कोर सब्जेक्ट कौन सी है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो सर्टिफिकेट या जो मार्कशीट्स हैं वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर देनी है। इसके बाद है अदर क्वालिफिकेशन। अदर क्वालिफिकेशन में देखिए सबसे पहले आपको मिलता है टेंथ का ऑप्शन। टेंथ सेलेक्ट करने के बाद क्वालिफिकेशन का नाम आपको देना है, तो आप यहाँ पर एसएससी लिख सकते हैं, हाई स्कूल लिख सकते हैं, मैट्रिक लिख सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपकी मार्कशीट पर जो भी आपकी क्वालिफिकेशन मेंशन है, जो भी उसका नाम है क्वालिफिकेशन का वो आप देंगे। आपके बोर्ड का नाम आपको देना है, आपका मंथ एंड जो ईयर ऑफ पासिंग है वो कितना है वो आपको जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। तो ये जानकारी आपको यहाँ पर देनी है। इसके बाद फ्रेंड्स क्लास या डिवीजन कौन सा है, परसेंटेज ऑफ मार्क्स कितनी है, सब्जेक्ट्स या कोर सब्जेक्ट्स कौन सी हैं, तो आप यहाँ पर इस तरह से आपकी सब्जेक्ट्स की यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं जो भी सब्जेक्ट्स आपने यहाँ पर पढ़ी हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ सैंपल के तौर पर कुछ सब्जेक्ट्स की यहाँ पर नेम लिख रहा हूँ, आपको जितनी सब्जेक्ट्स आपके पास है वो आप जानकारी देंगे। और टेंथ का भी मार्कशीट या सर्टिफिकेट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर ऐड मोर पर क्लिक करेंगे। ऐड मोर पर क्लिक करने के बाद अब मान लीजिए आपके पास टेन प्लस टू है तो सेम आपका फ्रेंड्स क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको यहाँ पर नाम देना है, आपके फ्रेंड्स बोर्ड का नाम देना है। इसके बाद आपका month and year of passing कितना है वो आपको जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर देनी है आपके मार्कशीट्स के अकॉर्डिंग। तो आपकी फ्रेंड्स जो भी परसेंटेज है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपने कौन कौन सी सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ी हैं, आप उनके जो नाम है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो इस तरह से आपको सब्जेक्ट्स के जो नाम है वो आपको यहाँ पर एंटर करने हैं। इसके बाद आपको उसकी भी मार्कशीट अपलोड करनी है। इसके बाद लोकेशन का ऑप्शन है, तो प्रेफर्ड लोकेशन आप कहाँ पर चाहते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी लोकेशन चाहते हैं वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे ऑप्शन आपको मिलता है, यहाँ पर देखिए आपकी पीजी डिग्री है, आपका जो ग्रेजुएशन है, आपका फ्रेंड्स डिप्लोमा है तीन साल का, टेंथ एंड ट्वेल्थ उसका ही ऑप्शन है। तो अगर आप यहाँ पर कोई अदर क्वालिफिकेशन भी ऐड करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। तो ये बेसिक ऑप्शन हैं आपकी क्वालिफिकेशन के जो कि आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। आपकी प्रेफरेंस लोकेशन चूज कर लें जो कि एग्जाम सिटी की है। इसके बाद कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से इसे सर्टिफाई करें और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर दें। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन प्रीव्यू सेक्शन है वो ओपन हो जाएगा। अगर आपको लगता है कोई गलती आपकी हो गई है तो आप बैक जाकर उस गलती को सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप यहाँ से इसे सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका माई एप्लीकेशन सेक्शन है इसमें आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा जो कि आपको पेमेंट करना है। आप यहाँ से व्यू भी कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म को और मेक पेमेंट करने के लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसमें फ्रेंड्स आपको देखिए वेरीफाई योर आधार का ऑप्शन मिलता है, तो सबसे पहले अपने आधार कार्ड नंबर को आप वेरीफाई करेंगे, जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी डालकर आपको इसे वेरीफाई यहाँ से कर लेना है। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पेमेंट करने के लिए देखिए कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है, आपको यूपीआई ऐप का ऑप्शन मिल जाता है, क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाता है, नेट बैंकिंग का ऑप्शन मिल जाता है, वॉलेट का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप किसी भी तरीके से अपने पेमेंट को वेरीफाई यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप HURL Trainee Online Form 2024 apply कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.